इस बार चुकि चुनाव मुद्दो का है, चुनाव सच्चाई का है, चुनाव रोजगार देने का है, चुनाव महिलाओ की सुरक्षा पे है, वो लोग डराने है कि अपरकास्ट वालों हिंदू ओ एक हो जाओ, नहीं तो मुसल्मान राज आ जाएगा, तो ये लोग आपस में यहां था कि मुख्यमंत्री भी, और आरोप क्या है, ब्रस्टाचार का आरोप है, राज्य सबस्तान सत है, उनको केजरिवाल जी अपने घर में लाते हैं और पिटाई करते हैं, तो ये महिलाओ का सुरक्षा है, ये नहीं कह सकता कि हमारे साथ नाइन साफी हुई, एक दंग दलित को दिमाग में भर दिया गया है, कि गडबंधन को वोट दो या भारत्य जंता पार्टी को वोट दो, चुकि इनको बरगलाया जा रहा है। है और दिल्ली के अंदर तमाम जो दंगल है, इस समय देखने को मिल रहा है, हमारे साथ मौझूद है इस समय, बीएसपी के प्रतियाशी इस्ट टेली से पका और चौधरी, आई ये उन से बात करते हैं, तमाम सवाल उन से करते हैं, और क्या जवाब आते हैं उनकी तरफ से, और जनता का क्या महाल है, जाने की कोशिश करते हैं, चलिए. कल की टाइमस ओफ इंडिया की खबर पड़ें, तो उन्होंने भी साफ साफ देखा के ट्राइंगल में चुनावा आ चुका है, अब मैं बात करूं हर्श मलोतरा जी की, तो चुकि छेतर की चंता ने देखा है, हर्श मलोतरा एक साल मेर रहे हैं, उसके बावजूद वो कहीं का समाधान जो इनसान नहीं कर सकता, जो विधायक रहते हुए नाले का पानी फिलवा रहे है वहां की जनता को, तो वहां की जनता ही जब तरस्त है, तो बाकी विधान सबह वाले तो खुद समझेगे तो इस बार चुकि चुनाव मुद्दो का है, चुनाव सच्चाई का है, चुनाव रोजगार देने का है, चुनाव महिलाओ की सुरक्षा पे है, तो कहीं न गई बहुजन समाज पार्टी जो सभी समाज को साथ लेके चलती है, चुनाव बहुजन समाज पार्टी जीत रही है अगर बहुजन नित्व की बात की जाए तो भेहन मायावती का सबसे पड़ा चेहरा है बड़ा नाम है लेकिन इस बार जो चुनाओ लोग सबागा चुनाओ हो रहा है उसमें कहा जा रहा है लोक्तंत बचाने की लराई है और इसके टीए इंट्या गडबंदन आगे है देखें ये तो दोनों लोग इंडिया गडबंदन और भारतिय जंता पार्टी यानि एंट्या दोनों लोग एक नूरा कुष्टी खेल रहे हैं गडबंदन वाले डरा रहे हैं खास तोर से माइनियोरिटी को और दलित को कि आप लोग हमें वोट दीजे समीधान बचाना है व तो मुसल्मान राजा जाए ला तो ये लोग आपस में नूरा कुष्टी खेल रहे हैं और वहीं बहन मायवती जो सब को साथ लेके चले हैं अकेले दम पे पूरे देश में तकरीबन हर सीट पे चुनाव लड़ रही है तो इस बार देश को पता है कि शेर अकेला ही चलता है जुन्डों में नहीं चलता है तो बहन मायवती जी जो पूरे देश में अकेले चुनाव लड़ रही है इस बार नतिजे बहुत सार्था काने वाले हैं और बहुजन समाज पार्टी विजय की और बढ़ रही है पकार साब आप जो है आमाधी पार्टी में के लिए जो आपने काफी संघर्स किया आपका दिए नाम है क्योटी केजडिवाल से आप शुवाथी पिरियेट से आप दूरी हुए थी लेकिन क्या वज़े थी कि आप आमाधी पार्टी को छोड़ करके बीएसपी से आप पूरवी दिली के मेरे मज़भ को लेके इन्होंने बती टिपड़ी की जिससे आहाथ होके मैंने नेताओ से शिगायत की बजाए नेताओ उस पे एक्शन लेते लीपा पोती करने पे लगे दूसरा ये लोग भरस्टा चार जब मैं जोड़ा था तो मुझे भी यकीन था कि देश से ब्रहस्टा चार खतम हो जाएगा लेकिन ब्रहस्टा चार का ये आलम है तमाम मंतरी जेल में यहां तके मुख्य मंतरी भी और आरोप क्या है ब्रहस्टा चार का आरोप है ब्रहस्टा चार के आरोप में पूरी पार्टी जिस मेन मुद्दों को लेके आई थी उसमे को केजरी वालजी अपने घर में लाते हैं और पिटाई करते हैं तो ये महिलाओ का सुरक्षा है तो कहीं न कहीं मैं इन सारी चीजों से आहत हुआ और मैंने फैसला किया कि नहीं मुझे जाना चाहिए और इधर बेहन मायवती का देखा मैंने बहुजल समाच पार्टी का जो तमाम समाच को लेके साथ चलती है महिला सुरक्षा की वो बात ही नहीं करके दिखाती है चार बार का अगर हम उत्तर प्रदेश का शाषन देखें बहुजल समाच पार्टी का तो तमाम लोगों को सुरक्षा मिली कोई एक आदमी ये नहीं कह सकता कि हमारे साथ नाइन साफी योई एक दंगा नहीं हुआ और शासन कैसे चलता है बहन मायवती नहीं दिखाया लेकिन आम आदमी पार्टी जब दिल्ली में दंगा होते हैं तो उनका कोई बड़ा रोल सामने नहीं आता है तो क्या लगता है बहुती स्मार्ट पार्टी से अब लरेगे तो अगर आप सांस पूरी दिल्ली में भी माहौल खराब करने की कोशिश की गई खास तोर से मेरे इलाके में तो बहुत माहौल खराब करने की कोशिश की गई भारतिय जन्ता पार्टी के विधायक तक यहां पर उल्टे सीदे नारे लगवा रहे लेकिन हम लोगोंने सयम से लोगों को समझाया तमाम मख़ाइब के लोगों को बिठाया, उनसे बात की और कहीं न हुए उन्हें भरोस्ता दिलाया लेकिन भारते जंता पार्टी और आमाधी पार्टी तोनों चाहती है दंगा हो तोनों ने ही मरकज पर ताला लगवाया दोनों ही पार्टियों ने मिलके मौलाना साध पे F.I.R. कराई और कुरोनों में तो मुसल्मानों को इस तरह से अपमानित करने की कोशिश की कि जैसे मानों उन्होंने करोना बम बना दिया तो सब ने देखा जनता सब जानती है जनता ऐसा नहीं है कि भूल चुकी है सारी चीज जनता के सामने बगार भाई तमाम जो बीजेटी हैं उस पे आरोब लगते हैं कि वो धर्म के राजूपी करती है अभी आपने कहा कि जो आमाधी पार्टी है वहां पे वी जो देता है आपके धर्म को लेके उन्होंने अनारगल बोला है बारतिये जनता पार्टी के ढरे पे आमाधी पार्टी चल पड़ी है जो यहां के फ्रै अ समाज को बिलॉंग करते है वाल्मी की समाज से वह आते हैं आहमादी पार्टी ने कहीं ना कहीं एक चाल खेलने की कोशिश की कि जर्नल सीट पर हमें एक वालमी की समाज के शक्स को टिकिट देंगे तो कहीं ना कहीं मुसलिम और वालमी की समाज आ जाएगा लेकिन जब उन्होंने देखा कि वालमी की समाज को हिंदू समाज बिलकुल भी वोट नहीं दे रहा है तो उन्होंने मुझे अपमानित करनी की कोशिश की और उन्होंने ये मैसेज कनवे कराया कि देखो हम भी मुसल्मानों को गालियां देते हैं हम भी मुसल्मानों को भला बुरा कहते हैं तो सब देख रहे हैं आमादी पार्टी भी आज जैसे भारते जंता पार्टी खुल के कहते हैं कि हमें मुसल्मानों की वोट नहीं चाहिए ऐसे ही आमादी पार्टी और तमाम गडबंदन के लोग भी कहने लगे हैं कि हमें मुसल्म किस पर्तियाशी को वोट देना है जहां पे आपकी इज़त होगी उस पर्तियाशी को यह जहां पे आपकी वोट की कीमत नहीं है उस पर्तियाश उसे यह उखर कोई की आप जनता की बीज़ में कि अब समझ में नहीं आता कौन कौन भी टीम है माइए में वैसे साब को भी यह कहा जाता है बहन मायवती को भी यह कहा जाता है यानि अगर मैं मान के चलूं तो इंडिया गडबंदन दूद का धुला हुआ है और बाकि सारे दल सारे राजनेतिक दल भी पार्टी है तो जनता सब जानते है कोन B पार्टी है कोन A पार्टी है सब को पता है तो है। मैं हमेशा तमाम समाज के लोगों की बात उठाए दलीतों की आवाज उठाए है, मुसल्मानों की आवाज उठाए है, पर छर रूप से बोले हैं वो लोग सभा में बोले हैं और हमारी नुमायम की लिए लेकिन कहीं ना कहीं मैनियोरटी को दलित को दिमाग में भर दिया गया है कि गडबंधन को वोट दो या भारतिय जंता पार्टी को वोट दो चुकि इनको बरगलाया जा रहा है आज इस्तिती ये हो गई है कि डर के माहुल से लोगों को डरा के वोट लिया जा रहा है कोई भी पार्टी हो गडबंदन हो या भारते जंता पार्टी हो विकास के या आने वाली दूर दर्शिता के हम क्या भावी योजनाय लाएंगे उस पे बात नहीं हो रही है तमाम पार्टियां सिर्फ और सिर्फ धर्म के नाम पे राजनीती कर रही है वही बहन मायवती का किलियर वीजन है चूकि हमारी पार्टी का मानना है कि हम लोग मैनिफेस्टों नहीं चपवाते हैं हम लोग करके दिखाने में विश्वास रखते हैं तो जैसे कि आपने सुनहा वकार चौधरी को उन्होंने तमाम सवालों के जवाब दिये हैं इस पूरी चर्चा पे क्या सोचते हैं क्या राय रखते हैं कमेंट दोरा साजा करें अगली अपडेट के साथ आपके समझ फिर प्रसुत होंगे नमस्कार प्रसुत हैं